समस्त देवासी समाज को आथ जोड़के नमस्कार और प्रणाम करता हूँ जैसा कि वक्ताओं ने कहाएगी दो मिनिट या तीरी मिनिट का समय लेना है तो मैं अपनी संक्सिट में बात करणा चाहता हूँ समस्त समाज को आथ जोड़ करके कि जिस तरह से अपने को आरकंशन मिला है आरकंशन की बात कर रहे हैं पाच परशंट जो आरकंशन मिला है अपने को अथी पिछडा वरिक के रूप में तो अभी हम उस पांच परसेंट आरक्षण का पुरण रूप से उप्योग नहीं कर पा रहे हैं इसके बारे में समाज से निवेतन रहेगा कि वो इस बात पर विजार करें कि अपने इस आरक्षण का कितना फाइदा उठा रहे हैं यह हमारे लिए सोच का विशे है अपने उसका अभी तक पुरूण रूप से नहीं उठा रहे हैं दूसरी बात में इसमें एक मेहतमर्ण मिंदु है कि जब हमें अन्य पिषडा वरग से यानि ओपीसी से अती पिषडा वरग में लिया गया नहीं मोस्ट बेक्वर्ट क्लास में लिया गया तो मोस्ट बेक्वर्ट क्लास में लिया गया तो हमारे उपर ये क्रीमी लेयर की लकीर भी नहीं होनी चाहिए ये मैं समाज से निवेदिल करता हूँ कि इस क्रीमी लेयर की लेयर को इस लकीर को अटाया जाए कि समाज का हरे एक बच्चा जो आगे हैं उनको भी आगे आज बढ़ने का मौका मिले क्योंकि जिस तरह से स्टी में क्रिमी लेर नहीं है तो जब आपने अती पिछडा वर्ग से हमें अती पिछडा वर्ग में लिया है तो ये गरिमी लेर की जो लकीर है इसको अटा दिया जाए दूसरी बात रही सिक्सा की तो सिक्सा के लिए मित्रों आप सबसे निवेद नहीं की घर से सुब्यात होती है सबसे बले तो अपने अपने जो रिस्तेधारी में भाई बंदों में जो भी सक्सम बंदा है वो आज से प्रण लेके जाएगी कम से कम एक बच्चे की कॉलेज इस्तर की सिक्सा मैं मेरे इस्तर बे कर वाऊंगा तो काफी इसमें भी सुधार होगा तो खाली बाते करने से कुछ नहीं होगा खाली सम्मेलन करने से कुछ नहीं होगा यह बाता एक हम्ना बहुत जगूरी है दूसरा सामाजी कुराइओं की बात आी तो जो यह मर्तिभोज़ वाली बात है वो सारे समाज़ ने बंद कर दी है आपके आस पाज जो रटे हैं जो सारे अच्छे सा समाज़ सभी ने बंद कर दी है लेकिन अफसोस की बात है कि देवासी समाज अभी भी उस कूप परता को डो रहा है इस परता को सिवीत करने की जरूरत है आने वाले को खाना जरूर खिला है आप लेकिन जो ये बड़े बड़े फंक्शन करते हो ये बिल्कुल ही गलत है इसका लोजिक या है कि जब आप किसी की रहत होती है तो साल परतक मिठा निवनाते हो गर पे और जब बाहर वे दिन आप मिठा कैसे खावा सकते हो